दोस्तों and welcome back to your own channel Shivansh Bhasin. So दोस्तों एक एक और वीडियो के साथ मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट हुआ हूँ और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिलायंस निप्पॉन लाइफ इंश्योरेंस के बारे में। ये कंपनी है जो कि मुझे चार्ट्स पे लग रहा है कि 10% एक हफ्ते के अंदर अंदर आराम से दे देगी। इसमें मल्टीपल ब्रेकआउट्स होते हुए हमें देखने को मिले हैं। सो मैं कहूँगा कि आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और टारगेट्स एंड लेवल्स मैं आप लोगों को बताऊँगा इस वीडियो पे। और इस वीडियो को अगर आप पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना कि मैं और ये वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आते रहूँ। सो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि इस तरीके की आपको ब्रेकआउट्स वीडियोस और चाहिए हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं ज़रूर आप लोगों के लिए नेक्स्ट टाइम एक और वीडियो लेकर आऊँगा। सो हम सीधा चार्ट्स पे बढ़ते हैं और चार्ट्स में स्टडी करते हैं कि क्या पैटर्न्स बन रहे हैं, क्या ब्रेकआउट्स है और क्या टारगेट और स्टॉप लॉस है। ठीक है, तो हम लोग चार्ट्स की तरफ आ चुके हैं। ये Nippon Life India का चार्ट है। आप देख सकते हैं कि इसका जो अगर आप सर्च करेंगे तो इस नाम से सर्च कर सकते हैं, N A M underscore India, इस नाम से सर्च करेंगे तो आपको दिख जाएगा। अब ये मैंने सिंपल चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। अब इस चार्ट में मुझे क्या देखने को मिल रहा है, सबसे पहले अगर हम बात करें तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ से हम लोग देखते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये चार्ट हमें जो बता रहा है कि इस लेवल से, जो कि 450 का लेवल था, 450 के लेवल से हमने एक अच्छी खासी डाउनफॉल देखी जो कि इसको 200 के लेवल तक ले गया था। मैं हमने देखा कि मोर देन 50% की डाउनसाइड हमें देखने को मिली है। तो यहाँ पर देखा, उसके बाद हमने एक रिकवरी देखी अराउंड 300 के लेवल्स पे। उसके बाद एक और डाउनफॉल आया 200 के आसपास, फिर एक और रिकवरी आई 300 के आसपास। उसके बाद हमने दोबारा एक डाउनफॉल देखा 250 के आसपास और फिर जाके इसने यहाँ पर 300 के लेवल को ब्रेक कर दिया। देख पा रहे हैं आप, इतनी बात आप लोगों को समझ में आई कि इस लेवल को ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम जो उसने बॉटम लगाया और ऊपर जाने के बाद सेकंड टाइम बॉटम लगाया, तो इसको हम क्या कहते हैं, डबल बॉटम। देख पा रहे हैं, डबल बॉटम यहाँ पर लगाया है, ठीक है। अब अगर मैं इसको भी हटाता हूं तो आप यहां देख सकते हैं फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। तो गाइस ये है ट्रिपल बॉटम, देख पा रहे हैं, ट्रिपल बॉटम यहां पर लगाया है इसने। कौन से लेवल पे, 200 के लेवल पे, ठीक है। तो 200 के लेवल पे यहाँ पर हमने देखा एक ट्रिपल बॉटम लगा है। अब आपको बॉटम के बारे में पता होगा कि जब डबल बॉटम या डबल टॉप लगता है तो उसके टारगेट्स या उसमें ट्रेड कैसे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये है, ठीक है, यहाँ हम देख रहे हैं डबल टॉप लगा हुआ है, डबल बॉटम लगा हुआ है। तो डबल बॉटम को ट्रेड करने के दो तरीके होते हैं, या फिर आप यहाँ पर बाय करो, एग्जैक्ट बॉटम पे ही बाय करो, बट हमें नहीं पता होता कि यहाँ से ये और नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर बाय करना थोड़ा रिस्की होता है। दूसरा तरीका कौन सा होता है कि आप ये देख रहे हो ये वाला लेवल, इस लेवल के यहाँ पर आपकी एंट्री होती है, ठीक है। टारगेट आपका होता है ये वाला लेवल जो कि प्रीवियस हाई होता है, ये आपका टारगेट होता है।
और स्टॉप लॉस आप अपना कहीं पर भी इस रेंज के अंदर लगा सकते हो, वो आपको देखना पड़ेगा इस रेंज के अंदर कहाँ पर सबसे बढ़िया सपोर्ट है, वो आपका स्टॉप लॉस होता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग ट्रेड करते हैं। सेम तरीके से एक डाउनफॉल आई, एक ऊपर गया, दोबारा नीचे आया और ऊपर जा रहा है, इस लेवल को तोड़ चुका है। ये देख रहे हैं, ये वाला जो लेवल था इस लेवल को यहाँ पर ये तोड़ चुका है, तो यहाँ पर हमारी एंट्री है। टारगेट हम इतना ऊपर लेकर ही नहीं जाना चाहते हैं, हमें तो दस परसेंट एक हफ्ते के अंदर चाहिए, तो यहाँ तक भी अगर पहुंच जाता है तो भी दस परसेंट हमें आराम से मिल जाएगा। ठीक है, स्टॉप लॉस आप अपना कहीं यहाँ पर रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो है, एक यहाँ पर सपोर्ट है। सारी बातों को ध्यान से समझ रहे हैं, आपको हल्के हल्के करके पैटर्न्स के बारे में समझ में आएगा मेरे चैनल पे। मैं बेसिकली फोकस करता हूँ जो पैटर्न्स पे ही करता हूँ, और जब भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ तो मैं सिर्फ सिखाता भी हूँ कि क्या हो रहा है, कैसे ढूंढा जा रहा है और कैसे हमें आइडेंटिफाई करके टारगेट्स लेने हैं। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा कि इस चैनल पे आप लोगों को डेफिनेटली टेक्निकल एनालिसिस की सिर्फ नॉलेज भी प्रोवाइड हो रही है, प्लस आप लोगों को लेवल्स भी प्रोवाइड हो रहे हैं। ठीक है, एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि ये जो है ये सिर्फ एक एजुकेशनल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, ट्रेड लेने की सलाह आप लोगों को नहीं दी जा रही है। आप अपने रिस्क के ऊपर ही ट्रेड लेंगे, अगर आपको फ़ायदा या लॉस होता है वो पूरा आपके ऊपर है, मैं आपको गाइड कर सकता हूँ। ठीक है, तो हम लोग सीधा अब चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को पूरा एक ब्रीफली बताता हूँ। देख सकते हैं, सबसे पहली बात मैं यहाँ पर जो बनाने वाला हूँ ये देखिएगा गाइस, मैंने यहाँ पर एक ये बॉक्स बनाया है, स्क्वायर बॉक्स। ये क्या बता रहा है, ये हमें ये चीज़ बता रहा है कि एक जब डाउनफॉल आई, जब एक अच्छी खासी डाउनफॉल आई, ये उसके बाद एक रेंज के अंदर चला गया। ठीक है, दो सौ रुपये से लेके तीन सौ रुपये की रेंज के अंदर चला गया। देख पा रहे हैं दो सौ और तीन सौ, एग्जैक्ट सौ रुपए की रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा था। ट्रेड कब से कर रहा था, हम देख रहे थे मार्च, अप्रैल, मई एंड जून। देख पा रहे हैं चार महीने थे, चार मंथ से ये इस रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, जो कि सौ रुपए का लेवल है। ध्यान से सुनिएगा, जब कोई शेयर एक रेंज के अंदर ट्रेड करता है तो रेंज का जो डिफरेंस होता है, जैसे इसका डिफरेंस कितना हुआ, सौ, दो सौ से तीन सौ, सौ रुपए का डिफरेंस हुआ, तो एग्जैक्ट हम मान के चलते हैं उससे फिफ्टी परसेंट की तो मिनिमम मूवमेंट देता ही है, और हम मान के चलते हैं कि हंड्रेड परसेंट का जो रेंज है उतनी मूवमेंट भी दे देता है। हमें पूरा की तरफ नहीं ध्यान देना है, हमें सिर्फ दस परसेंट चाहिए। तो फिफ्टी परसेंट भी मैं मान के चलूँ मूवमेंट, इसका अगर मैं पचास परसेंट भी लेता हूँ, इसका पचास परसेंट मैंने इतना ले लिया, तो भी मुझे यहाँ से इस लेवल से तीन सौ पचास तक के लेवल्स मिल सकते हैं आराम से। ठीक है, सबसे पहला ब्रेकआउट आपको पता चल गया, एक रेंज का ब्रेकआउट है। ठीक है, दूसरी बात अब यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ, मैं ये इस पैटर्न को हटा देता हूँ, मैं इसे क्लियर करता हूँ। ठीक है, ठीक है, तो मैंने इसको क्लियर कर दिया। दूसरा पैटर्न हमें क्या बता रहा है कि ये इसने जो फॉर्मेशन दिया है, इसने दिया है एक तरीके का। अब ये देखिएगा, ये पैटर्न मैं कितनी बार आप लोगों को बता चुका हूँ, मुझे लगता है अब आप लोगों को पता भी चल गया होगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। इस पैटर्न को हम कहते हैं गाइस, आप लोगों को पता होना चाहिए, इस पैटर्न को कहते हैं हम कप एंड हैंडल पैटर्न। ठीक है, इस पैटर्न को कहते हैं हम कप एंड हैंडल पैटर्न, कि ये कप हो गया और ये उसका हैंडल हो गया। ये हैंडल जब ब्रेकआउट देता है तो मिनिमम टारगेट जो होता है वो होता है जो हैंडल का साइज, हैंडल का जो डिफरेंस है, इस हैंडल का डिफरेंस आ रहा है फिफ्टी रुपीज। और नेक्स्ट टारगेट क्या होता है, जो कप है पूरा, इस कप का पूरा डिफरेंस जो कि सौ रुपये है। तो हमने अभी क्या स्टडी करी थी, जो रेंज बन रही थी, रेंज का फिफ्टी परसेंट टारगेट था जो कि पचास रुपये था, और नेक्स्ट टारगेट था हंड्रेड रुपीज का जो कि पूरा टारगेट था। कप एंड हैंडल जब मैंने बनाया तो उसमें भी एग्जैक्ट यही टारगेट आ रहा है और यही टारगेट आ रहा है। आप देख पा रहे हैं सिमिलैरिटीज, आप लोग देख रहे हैं कि कितने अच्छे तरीके से हमें यहाँ पर सब कुछ दिख रहा है। अब यहाँ पर ये ब्रेकआउट दे चुका है इस लेवल पे, ये देख पा रहे हैं, ब्रेकआउट दिया, नीचे आया, इधर एक सपोर्ट लिया और एक दोबारा बाउंस कर गया। अब हमें क्या करना है, तीन सौ रुपये के आसपास आता है तो एक बार बाय पोजीशन बना सकते हैं, या फिर तीन सौ पंद्रह क्रॉस करता है हाई ये वाला, तो एक बाय पोजीशन बना सकते हैं। अब टारगेट्स फाइंड करने की अगर मैं कोशिश करता हूँ तो हमें टारगेट्स फाइंड करने हैं, तो सबसे पहला टारगेट हो सकता है ये लेवल। कौन सा लेवल हो सकता है, ये वाला लेवल, ठीक है, ये लेवल हो सकता है जो कि तीन सौ पच्चीस पे आ रहा है, तीन सौ पच्चीस तक एक बार जा सकता है। सेकंड टारगेट की बात करें तो सेकंड टारगेट जो आ रहा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सेकंड टारगेट आ रहा है थ्री फिफ्टी फाइव का। First target is three twenty five, second target is three fifty five and third target is three eighty. अब आप खुद देखिएगा मैंने क्या करा। फर्स्ट टारगेट ये, फर्स्ट टारगेट ये है, फर्स्ट टारगेट हमें बता रहा है यार यहाँ पर मल्टीपल इसने सपोर्ट्स लिए थे, देख पा रहे हो, मल्टीपल सपोर्ट्स लिए थे, तो यहाँ तक एक बार जा सकता है। तो फर्स्ट टारगेट हम थ्री ट्वेंटी फाइव लेकर चलते हैं। जब ये ब्रेक होगा, जब ये लेवल ब्रेक होगा तो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा ये लेवल। ये देख रहे थे ये जो गैप आया है, ये वाला जो गैप आपको देखने को मिला है, ये वाला गैप, तो ये वाला गैप को फिल यहाँ से यहाँ पर गिरावट आई थी, तो ये थ्री फिफ्टी तक आराम से जा सकता है। और जैसे ही इसको ब्रेक करेगा थ्री एट्टी का टारगेट हमारे लिए होगा जो कि गैप को फिल कर देगा। गैप को भी तो फिल करना है, तो हम मान के चल रहे हैं तीन सौ दस रुपए से तीन सौ अस्सी की मूवमेंट मिल रही है। मैं सिर्फ अगर आपको बताता हूँ परसेंटेज वाइज कितना है, तो परसेंटेज वाइज आप खुद देखिएगा यहाँ पे परसेंटेज वाइज जो आ रहा है वो आ रहा है गाइस तीस परसेंट, ठीक है। स्टॉप लॉस में अगर लगा के चलता हूँ तो वो बारह परसेंट का है। स्टॉप लॉस हमारा बारह परसेंट, टारगेट हमारा तीस परसेंट। बहुत बढ़िया रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो है। तो गाइस इस तरीके से काम करते हुए चलोगे तो आपको डेफिनेटली फायदा होगा। क्या कर सकते हो, सबसे बेस्ट तरीका क्या है, सबसे बेस्ट तरीका है कल अगर गिरावट देता है मार्केट, कल अगर गिरती है तो अगर ये तीन सौ पाँच, तीन सौ चार कितने में भी मिलता है बाय करिए, ठीक है। टारगेट आपका तीन सौ पच्चीस का ही होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर अपनी पोजीशन को एग्जिट कर लो। फिर अगर ये गलती से नीचे आता है और फिर ऊपर जाता है, तो जब इसे दोबारा तोड़े तीन सौ पच्चीस को फिर बाय बनाओ, यहाँ पर अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दो। फिर जब भी अगर ये नीचे जाता है और ऊपर आके दोबारा इसको तोड़ता है, यहाँ बाय बनाओ, ये टारगेट रखो। एक साथ यहाँ तक के लिए वेट मत करो, क्योंकि हमें नहीं पता मार्केट कैसे मूवमेंट देगी, कैसे मार्केट का सिनेरियो हो सकता है। तो यहाँ पर बाय करके यहीं तक का टारगेट बनाओगे तो कभी भी यहाँ से रिवर्स करके नीचे जा सकता है, ठीक है। तो मार्केट को हम पूरे तरीके से नहीं समझ सकते, तो इसलिए तरीका है क्या कर सकते हो, वरना अगर आप सौ शेयर लेते हो तो यहाँ पर आप अपनी पच्चीस परसेंट की या तीस परसेंट की क्वांटिटी निकालो, यहाँ पर अपनी चालीस परसेंट की क्वांटिटी निकालो, यहाँ पर तीस शेयर और निकालो, ठीक है, तभी फायदा मिलेगा। वरना आपको, आप सोच रहे हो मैं यहाँ तक पूरा वेट करूंगा तो यहाँ पर हो सकता है यहीं से घूम के नीचे आ जाए। तो हमें सब चीज़ों के लिए तैयार रहना पड़ता है। हमने इतनी सारी स्टडी करी, इतनी सारी स्टडी करने के बाद, इतने सारे पैटर्न्स के ब्रेकआउट देने के बाद भी ये फेल हो सकता है। तो हमारा काम क्या है, आइडेंटिफाई करके ट्रेड लेना। अगर ब्रेकआउट में हमें फायदा मिलता है तो तीस परसेंट का मिलता है, जो कि एक महीना भी होल्ड करोगे तो मिल सकता है। स्टॉप लॉस हमारा दस परसेंट का है। तो बहुत बढ़िया सिनेरियो है, बाय कर सकते हो और आपको डेफिनेटली फायदा मिलेगा। अगर आपको ये स्ट्रैटेजी, ये पैटर्न्स आप लोगों को समझ में आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मुझे कमेंट सेक्शन बनाना कि आप लोग ये वीडियोस ऐसी और चाहते हैं। अगर सबसे ज़्यादा अगर इसमें मैं देखता हूँ कि पाँच सौ लाइक्स भी आते हैं इस वीडियो में, तो मैं डेफिनेटली आप लोगों के लिए हर दो दिन में एक वीडियो ये लेकर आऊँगा और आप डेफिनेटली फ़ायदा कमाएंगे। सो पाँच सौ लाइक्स का एम करते हैं इस वीडियो में, डेफिनेटली हर जगह शेयर करिए कि आप लोगों को आगे फ़ायदा मिल पाए। सो मैं shivanshbhasin मिलता हूँ अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।